दोस्तों कि आपको पता है कि हम अपने जीवन भर में अपने ब्रेन का सिर्फ 10 फीसिदी ही यूज़ कर पाते हैं कल्प ना कीजिए यदि हमने अपने ब्रेन का पूरा 100 फीसिदी उपयोग कर लिया तो क्या हो सकता है हम अपने ब्रेन की वर्किंग समझ कर आस्चारे चकित रह सकते हैं साइंटिस्ट कैई सालों से मानव ब्रेन पर काम कर रहे हैं और हर सालों ने कुछ नई चीज़े इसके बारे में पता लगती है सोच कर देखे कि दुनिया की हर चीज़ जो मानव ने बनाई है वह पहले ब्रेन ने सोची है प्रत्य एक आइडिया पहले दिमाग में आता है और बाद में कई चीज़े बनती है नमशकार दोस्तों मैं हर शाब सभी का स्वावत करता हूँ एच के वल्ड में और आज हम बात करेंगे ब्रेन के बारे में कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स जिन्हें जानकर आपका यकीन करना मुश्किल होगा क्या आपको पता है ब्रेन में कोई नस ही नहीं होती अब आप कहेंगे ये कैसे संभव है जिसे पूरी बोडी का नर्वस सिस्टम चला रहा है उसमें कोई नस ही नहीं हो ये human बोडी का एक मातर पार्ट है जिसमें नसे नहीं होती इसलिए ब्रेन में कोई feeling नहीं होती और ना तर्द होता है इसलिए brain की surgery के समय बोडी में कोई भी दर्द का एहसास नहीं होता है क्या आपको पता है इस planet पर most powerful चीज brain है इसका मतलब ये computer से भी ज़्यादा powerful है यदि human brain एक computer होता तो वह 38,000 trillion tasks और operations प्रतिस second कर सकता लेकिन हमारा brain super computer की तरह perform नहीं कर पाता क्योंकि ये एक समय पर एक ही चीज पर focus नहीं हो सकता क्या आपको पता है कि brain सबसे ज़्यादा energy का उप्योग करता है brain का वजन सिर्फ 3 laps यानी करीब 1.5 kg होता है और बोडी के total weight का सिर्फ 2 फीसिदी ही होता है लेकिन ये सबसे ज़्यादा 20 फीसिदी energy का इस्तमाल करता है इसका मतलब की हमारे शेरी में जितना blood और oxygen है उसका पांचवा भाग brain इस्तमाल करता है जबकि brain का 75 फीसिदी भाग पानी से बना है इसलिए brain को स्वास्त रखने के लिए exercise जरूरी है जिससे blood circulation तेज हो और oxygen परियाबत मातरा में मिले आम तोर पर ये कहा जाता है कि left और right brain डिफरेंट होते हैं लेकिन ये बात बहुत ज़्यादा अतिरजीत की गई है इस बारे में fact ये है कि हर आदमी nature के अनुसार left और right brain का इस्तमाल करता है लेकिन हर समय दोनों तरफ के brain का इस्तमाल ही करता है ये हो सकता है कि एक तरफ का कम और दूसरी तरफ का ज्यादा इस्तमाल हो लेकिन किसी भी thought को सोचने और करने में दोनों तरफ के brain का इस्तमाल होता है दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्षिन में कमेंट करके बताएं और अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूले और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियो लाते रहतूँ थैंक यू